नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि FanCode एप्लीकेशन अगर आपके फ़ोन के अंदर ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करेंगे। गाइस, जब भी हम FanCode एप्लीकेशन को ओपन करते हैं अपने फ़ोन के अंदर तो एप्लीकेशन जो अपने फ़ोन के अंदर ओपन नहीं होती है, एप्लीकेशन अपने फ़ोन के अंदर नहीं चल रही है, तो हम कैसे ठीक करेंगे आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपके फ़ोन के अंदर FanCode एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि तीन चार स्टेप्स की मदद से यहाँ पर आप जो इस प्रॉब्लम को फिक्स कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो क्या करना होगा, जहां पर भी आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो सबसे पहले आपको चेक कर लेना, आपको प्रॉपरली नेटवर्क मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन है ऑफ है, ये सबसे पहले आपको चेक कर लेना। जो भी ये सिस्टम जो है जनरली यहाँ पर आपको चेक कर लेना है। उसके बाद सबसे पहले क्या करना होगा, आपको अपने फ़ोन में एक बार फ्लाइट मोड को ऑफ कर, ऑन करके ऑफ करना है। तो यहाँ पर फ्लाइट मोड को एक बार हम ऑन करेंगे, उसके बाद यहाँ पर फिर से हम इसे ऑफ करेंगे। तो ऑफ करने के बाद क्या होगा कि जो एरोप्लेन मोड एक बार ऑन करेंगे उसके बाद ऑफ करेंगे तो आपकी जो इंटरनेट की स्पीड रहेगी वो बूस्ट हो जाएगी और उसके कारण से अगर एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही होगी तो ये प्रॉब्लम जो है फिक्स हो जाएगी। उसके बाद भी उसके बाद भी अगर एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही तो क्या करना होगा, आपको जो प्ले स्टोर के अंदर जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद FanCode एप्लीकेशन को आपको जो है अपडेट कर लेना है। गाइस, कई बार क्या होता है कि एप्लीकेशन के अंदर कुछ अपडेट आ जाता है और यहाँ पर अपडेट लिखा हुआ आपको देखने को मिलेगा, फिर भी हम जो है एप्लीकेशन को अपडेट नहीं करते, उसकी वजह से एप्लीकेशन के अंदर प्रॉब्लम जो है आ जाती है। तो अगर आपकी एप्लीकेशन के अंदर कुछ अपडेट आया तो यहाँ से सिंपली आपको अपनी एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो फिक्स हो जाएगी और आपकी जो एप्लीकेशन रहेगी वो ईजीली ओपन हो जाएगी। अगर अपडेट कर लिया और गाइस एरोप्लेन मोड भी ऑन कर लिया, उसके बावजूद अगर एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो यहाँ पर क्या करना होगा, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर जाना होगा। और गाइस जैसे अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करेंगे, सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स वाला, तो देख सकते हो नीचे की साइड में ऐप्स वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स, तो यहाँ पर जैसे ही हम मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको जो है मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन रहेगी वो सभी एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। तो अब गाइस यहाँ पर क्या करना होगा, आपको जो है FanCode एप्लीकेशन को यहाँ से ढूंढ लेना है। इस लिस्ट के अंदर आपको जो बहुत सारी एप्लीकेशन देखने को मिलेगी, तो आपकी जो FanCode एप्लीकेशन है वो यहाँ से आपको जो है ढूंढ लेना है। उसके बाद उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए गाइस यहाँ पर हम FanCode एप्लीकेशन को इस लिस्ट से निकाल सकते हो। इस लिस्ट के अंदर अगर आपको नहीं मिलती है तो यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हो। यहाँ से आप जो है FanCode एप्लीकेशन को जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पर एप्लीकेशन ऊपर की साइड में आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद एफ इन्फो आएगा। तो यहाँ पर जैसे ही एफ इन्फो आएगा उसके बाद क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले नीचे की साइड में जो क्लियर डेटा वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद सबसे पहले यहाँ पर क्लियर कैच के ऊपर क्लिक करके हम क्लियर कैच कर लेंगे। उसके बाद फिर से क्लियर डेटा के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से डेटा क्लियर कर लेंगे। डेटा क्लियर करने के बाद यहाँ पर क्या होगा कि आपके जो FanCode अकाउंट का डेटा रहेगा वो क्लियर हो जाएगा और उसके अंदर जो आपका अकाउंट लॉगिंग होगा वो भी लॉग आउट हो जाएगा। उसके बाद फिर से अकाउंट को लॉगिंग करना होगा और जो आपकी प्रॉब्लम रहेगी वो फिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर ईजीली एप्लीकेशन जो है ओपन हो जाएगी।
पहले मेरी भी यही प्रॉब्लम आ रही थी, एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही थी, लेकिन यहाँ पर जो है मैंने इस प्रोसेस को फॉलो किया और इसकी मदद से यहाँ पर हमारी जो एप्लीकेशन है वो जो है ओपन हो चुकी है। तो देख सकते हो यहाँ पर इस तरह से हम एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हैं और गाइस हमारी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर हमारे फ़ोन के अंदर चल रही है। देख सकते हो यहाँ पर एप्लीकेशन जो ओपन हो रही है, यहाँ पर आप अकाउंट अपना जो अकाउंट है वो लॉगिन कर सकते हैं। तो इस तरह से गाइस अगर आपके फ़ोन के अंदर FanCode एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को इस तरह से आप जो है ठीक कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।